Hello friends, आज मैं आपको Young and Beautiful ये 2013 की एक French movie explain करने वाला हूँ इस movie में हमारी main character अपने आपको discover करती है उसके बाद एक गलत रास्ता यानि prostitution में चली जाती है इसके बाद कुछ होता है जिसके उसकी पूरी life change हो जाती है ये आज की हमारी movie की storyline है explanation स्टार्ट करने से पहले मैं आपको request करता हूँ कि प्लीज अगर आप कोई वीडियो अचा लगा तो इस पर comment और like जरूर कर दीजेगा तो बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारे main character इसाबेला ये एक beach पर सन्बात ले रही है उसका अभी अभी एक boyfriend बना हुआ है उसे ढूंती ढूंते है उसके घर तक आया था इसाबेला कहा है कि किसी को भी पता नहीं था उसे ढूंते हुए उसका brother Victor ये sea shore तक आया उसे बताता है कि उसका boyfriend आया हुआ था इसाबेला बोलती है कि मदर को ये सब बात नहीं पता चलनी चाहिए उसकी मदर उसे बहुत सारे questions पुछेगी और ये उसे अच्छा नहीं लगता और एक problem ये भी है कि इसाबेला फ्रेंच है और उसका boyfriend जर्मन ये बात जब किसी को पता चलती है तो cleangy moment हो जाता है तो इसलिए छुबा कर रखना चाहती है इसाबेला चाहती थी कि मदर को पता ना चले पर मदर को पता चल चुका है मदर इसाविला को कहती है कि एक रात वो हमारी फैमिली के साथ डिनर कर सकता है इसाविला कहती है कि वो इतना स्मार्ट नहीं है मैं उसे कही भी इन्वाइट नहीं करना चाहती इसाविला का बॉइफरेंड बीच पर था तो वो भी वहाँ पोज गई बॉफरेंगा नाम फिलिक्स है फिलिक्स इसावेला के पास आता है रात में एक पार्टी होने वाली है तो उसमें उसे इन्वाइट करता है वो पार्टी में तो जाना जाती है पर अगर सबके सामने गए तो प्रॉलम आ सकता है उसका परदर उसकी फैमिली को डिस्ट्राइक करता है और इसावेला पीछे के दरवाजे से निकल जाती है इसके बाद हम देखते हैं कि इसावेला और फिलिक्स ये दोनों बीच पर वॉक करते है आइसक्रिम खाते हैं बीच की सैंड पर हैंग आउट करते हैं ये दोनों फिर यहीं इंटिमेट हो जाते हैं इसावेला का यह फर्स टाइम था राद में फिलिक्स इसावेला को घर तक छोड़ने की लिए आता है इसावेला का ब्रदर वरेट था तो इसावेला के रूम में ही सो रहा था उसे actually पता था कि आज इसाबेला क्या करने वाली है यह brother sister एक दूसरे के साथ transparent है Victor इसाबेला से बोच्छता है कि वो कैसी है पर इसाबेला उसे बहाँ से निकल जाने के लिए कहती है उसके लिए यह ज़रा अजीब experience था एक दो दिन में इसाबेला का 17th birthday आता है यहाँ celebration के लिए उसने फिलिक्स को नहीं बुलाया यह summer चल रहा था अपने फादर से मिलने के लिए यहाँ वो आई हुई थी actual में उसकी mother और फादर का divorce हो चुका है तो हर summer वो अपने फादर से मिलने के लिए यहाँ आती रहती है उससे पता था कि उसकी और फिलिक्स की relationship जादा आगे नहीं जा सकती है वैसे भी उसे सिर्फ वो यूजी कर रही थी जब वो फिर से अपने घर return हो रही है तब रस्ते बर उसे फिलिक्स दीखता है पर वो फिर से mood कर भी नहीं देखती है लाइफ के साथ आगे बढ़ जाती है इसके बाद हम directly autumn season देखते है बहुत सारा time गुजर चुका है इसावेला अपने एक client से मिलने के लिए hotel में आई हुई है वो पैसो के लिए आजकर लोगों के साथ सोती है आजकर उसका client एक बहुत ही बुड़ा आदमी है वो जब इसावेला को देखता है तो कहता है कि तुम्हारी age तो तुमने बहुत ही जादा वताई थी उसे वो underage लगती है इसावेला भी कहती है कि तुम भी तुम्हारे photo जैसे नहीं हो उसने एक online website पर register किया था जिससे उसे client मिलते है इसी वज़े से इन दोनों को जो info मिली है यह obviously जरा सी गलत है यह जो अब hotel का client है इसका नाम है George George फिर इसावेला को उसके पास बैठने के लिए कहता है उससे वो पोचता है क्या तुम student हो इसावेला गेती कि हाँ वो गयता है कि आजकल हाला थे खराब चल रहे है George फिर इसावेला को उसके पास बैठने के लिए कहता है उसे सहारता है और बोलता है कि तुमारी eyes बहुत ही beautiful है इन में एक अजीब सा दर्थ है इसके बाद यह दोनों intimate हो जाते है इसके बाद हमें directly इसावेला का classroom दिखाया जाता है इस classroom में एक poem पर discussion चल रहे है वो poem क्या थी यह important नहीं है क्योंकि इस discussion से इस movie की story पर एक background commentary की जाती है इसमें से एक लटका कहता है कि summer था summer में आपको joyful एक happiness मैंसूस होता है इसमें जो नशा है इसके बारे में poem थी दूसरा लटका कहता है कि यह poem joy और sadness के बारे में है एक adventure हुआ पर उसके बाद भी आप अकेले ही रहे गए इसमें से दूसरी लटकी कहती है कि यह poem प्यार ढूनने के बारे में है अगर हम movie की situation देखे तो Isabella यह सब क्यों कर रहे है यह भी यहाँ से define होता है समर खतम हो जाने के बाद Isabella को एक adventure चाहिए था इसलिए वो यह सब कर रहे है इसमें और एक mini निकल कराता है यह सब वो कर रहे है पर फिर भी sad है वो कुछ ना कुछ तो सही ढूरना चाती है पर अभी तक उसे कुछ भी मिल नहीं रहा Isabella के class में एक लड़का उसे पसंद करता है पर उसे वो ज़्यादा भाव नहीं देती है Isabella continuously अलग-अलग client से मिलती रहती है एक businessman उसे hire करता है सिर्फ अपने आपको please करता है पर उसे touch भी नहीं करता उसे हो पूरे पैसे नहीं देता Isabella उसे बुछती है तो गहता है कि तुमारी इतनी ज़्यादा prize नहीं है वो उस पर कुछ भी कर नहीं पाती है एक दिन उसकी मदर उसे ठेटर ले जाना चाती है पर Isabella गहती है कि मुझे बहुत सारा study करना है मैं नहीं आ सकती है उसकी मदर उसे समझाती है कि जब मैं तुमारी एज की थी तो बहुत मज़े करती थी पार्टीज में जाती थी अलग-अलग चीजें ट्राय करती थी ये conversation थोड़ी सी quirky है क्योंकि Isabella क्या करती है इसके बारे में मदर को कुछ भी आइडिया नहीं है जब ए ठेटर पहुचते है वहाँ पर Isabella को उसका client George दिखता है वो एक तुसरी लड़की के साथ वहाँ आया हुआ है इंटर्वल में Isabella उसके सामने जाकर उसे dirty look देती है यहाँ पर Isabella notice करती है कि उसकी मदर उनके family friend के साथ flirtatiously बात कर रही है उसे लगता है कि उसकी मदर का affair चल रहा है Already Isabella को उसकी stepfather और मदर के साथ रहना पड़ता है थोड़ी दर में Isabella को George का message आ जाता है इसके बाद यह regularly मिलने लग जाता है एक दिन वो George से पुछती है कि ठेडर में तुम्हारे साथ वो लड़की कोन थी George कहता है कि वो मेरी daughter थी बहुत सालों तक हमने एक दुसरे से बात नहीं की थी अब मैं हम दोनों में relationship सुतारना चाहता हूँ इसलिए मैं उससे मिलता रहता हूँ इसलिए उससे पुछती है क्या तुम अच्छे husband हो गयता है कि मैं try करता हूँ George इसलिए से भी उसके बारे में पूछना चाता है पर वो कुछ भी बता दी नहीं इस बार जब वो intimate हो रहे थे तो अचानक से heart attack की वज़े से George की date हो जाती है इसलिए बहुत डरती है उसे बचाने की कोशिश करती है पर करनी बाती है वो जल्दी से वहाँ से भागने की कोशिश कर रहे थे पर बात्रूम में उगिर गए उसके सर पर थोड़ी सी चोट आती है यही बात्रूम में George कुछ performance की गोलिया लेता था ये भी उसे मिलती है इनी गोलियों की वज़े से उसे heart attack आ गया पुलीस को पता चलने के बाद investigation होती है डारिकली इसाबेला की मदर सिल्विया के पास पुलीस आते है इसाबेला क्या करती है इसके बारे में सब कुछ बताते है जो incident हुआ था इसके बारे भी मदर को पता चलता है मदर पहले तो believe नहीं कर पाती उसे लगता है कि इसाबेला यह सब नहीं कर सकती जब पुलीस उसे सबसबूत दिखाते है इसाबेला जेजिस होटेल में जाती थी, वहाँ की CCTV कैमेरेस से निकाले हुए इमेज जब वो देखती है, तब उसे शौक लगता है, पुलिस उसे कहते हैं कि इसाबेला 17 साल की है, इसी वज़े से उसे कुछ भी सजा विगरा नहीं होगी, लीगली तो उसे विक्टिम ही माना जाएगा, और भी इन्वेस्टिकेशन के लिए सिल्विया के साथ वो घर पर आते हैं, इसाबेला का लैप्टॉप वेगरा देखते हैं, वहाँ पर उन्हें इसाबेला इंटरनेट से क्लाइन ढूंदी थी, यह सब पता जल जाता है, इसाबेला ने सब कुछ पैसे सेव करक जाते हैं, जब इसाबेला घर पर आती हैं, तो उसकी मदर उसे बहुत मारती हैं, उसे पूछती हैं, तुमने किया क्यों, इसाबेला उसे कुछ भी नहीं बता दिया, मदर अब इसाबेला को लेकर बहुत ही वरिट है, उसका हस्बन उसे समझाता है, कि इसाबेला बहुत द डील दी अपना नंबर देखकर वहाँ से हो चला गया इसा पहला गहती है कि मैंने सोचा और मुझे लगा कि मुझे ट्राइ करना चाहिए जब वो उस आदमी के साथ थी तो उसे कुछ फील नहीं हुआ जब पहली बार उसे से हो अचिन बात करती थी लेडी ऑफिजर उसे पुछती है क्या तुम कंटीन्यू करने वाली हो इसाबला कहती है कि मुझे पता नहीं है ऑफिजर उसे समझाती है कि ये बहुत ही डेंजरस था तोमारे साथ कुछ भी हो सकता था इसावेला ने जो भी सब पैसे कमाये थे ये सब अब उसकी मदर रखने वाली है डिनर डेवल पर डिसकेशन होती है कि उस मने के साथ क्या किया जाए तो मदर कहती है कि हम इसे डोनेट कर देंगे इस बात को लेकर इसावेला बहुत ही अपसेट है मदर इसावेला को थेरपिस्ट के पास लेकर आती है मदर कहती है इसे पैसों के कोई भी ज़रूरत नहीं थी इसे बॉकिट मने देती हो इसे जो भी चाहिए या वो बाई कर सकती है इसावेला के फादर भी उसे पैसे सेंड करते रहते हैं इनमें डिसकेशन होती है कि इसावेला के पैसों के साथ क्या करना चाहिए तेरपिस्ट कहता है कि वो उसने कमा है यह उसे ही मिलनी चाहिए एक दिन इसावेला के फैमिली फ्रेंड्स अपने बच्चों को घर पर छोड़ कर पहार जाने वाले थे इसावेला को वो बेबिसेट करने के लिए पुलाते है जब रात में वो घर पर आते है तो अजबन कहता है कि हम इसावेला को छोड़ कर आता हो पर वाइफ को इसावेला की बार में पता है वो उसे खुद घर छोड़ने के लिए आती है उसके stepdad टिवी देख रहे थे इसावेला उनके पास आकर बैठती है उन्हें देखकर हसने लग जाती है वो पोच्छता है कि तुम ये क्या कर रही हो कहती है कि तुम बहुत ही funny हो तुम मुझे बहुत हसाते हो stepdad उसे समझाने की कोशिश करते है कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम एक teenager हो तुम कोच experiment करना चाहती थी तुमारी mother को तुमने बहुत hurt किया है इसावेला अपने step father से भी flood करकर बात कर रही थी mother ने जब एदेखा तो गुसे में father को लेकर वो चली गए mother कहती है कि मुझे इसावेला से घीना दिया Nixon में हम देखते है कि इसावेला अपने therapist के पास आई हुई है therapist उससे पुछता है कि उस आदमी के मर जाने के बात तुमने stop you कर दिया वो गहती है कि मैं George से बहुत बार मिली थी therapist पुछता है कि क्यो वो गहती है कि वो बहुत ही sweet था उसे वो अच्छा लगने लग गया था उसे मुझसे ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं था वो हमेशा मुझे सहला आता रहता था जिस दिन उसकी death हुई उस दिन वो पहली बार ही intimate हुए थे इसावेला फिर खेती है कि मुझे बहुत ही करत लगा पहली बार मैं जो काम कर रही हूँ एक करते हुए मुझे dirty लगा इसके बाद वो continue करना नहीं चाहती थी इसके बाद next year में हम देखते इसावेला की friend का break up हो चुका है वो उसे cheer up करने के लिए और आद में party में जाने वाले है इस party में उसे अच्छा नहीं लगता वो ज़रा silence के लिए बहार आ जाती है उसका classmate Alex उसे मिलता है Alex वही classmate है जो उसे पसंद करता है वो फिर directly उसे पूछ लेता है क्या मैं तुम्हें किस कर सकता हूँ वो थोड़ी सोच कर उसे हा कह देती है यह दोनों फिर party में आकर dance करते है रात बहुर बाती करते है city में घुमते है Paris का famous bridge इसको भी visit करते है इनकी date बहुत beautiful थी है इसके बाद movie में spring आता है और एक season बदल चुका है Alex और Isabella अब relationship में है इसे हमें पता है कि time गुजर चुका है और Isabella अब Alex के साथ नहीं रहना चाहती है उसे कहती है उसे कहती है कि मैं तुम्हारे प्यार में नहीं हूँ उसे break up कर लेती है जिस excitement के लिए वो लोगों से मिलती थी उसकी life से missing है उसके पास अभी भी उसका दूसरा mobile है इसे वो on करकर देखती है तो उसकी previous client से बहुत सारे messages उसे आए हुए है एक message George की wife की तरफ से है उसे मिलना चाहती है जहाँ पर George और Isabella मिलते थे वही पर यह मिलते है George की wife है दिये कि जिस लड़की से मेरा husband मिलता था एक बार मुझे उसे देखना था Isabella उसे sorry कहती है wife कहती है कि तुमारी इसमें कोई भी गलती नहीं है वो पहले भीमार था तुमारी जैसे इतनी beautiful लड़की से प्यार करते करते हो मर गया इससे अच्छी date क्या हो सकती है वो कहती है कि तुम बहुत ही beautiful हो तुम में एक दर्थ है यही चीज थी जो George भी Isabella को कहता था जोज की wife कहती है कि मैं भी जब यंग थी तो तुमारी जैसे ही दिखती थी अगर हम इसे face से analyze करे तो George अपनी young wife को याद करता था Isabella के साथ पहले कभी भी वो intimate नहीं हुआ था उसे सिर्फ वो सहलाता रहता था उसे देखता रहता था जब वो उसके साथ पहले बार intimate हुआ तब ही उसकी date हो गए Isabella जो करती है यह George की wife को intimate dating लगता है इसके बाद वो Isabella को George की जहाँ date हुई थी वहाँ पर लेकर आती है वो गहती है कि एक बार मुझे room देखना था Isabella भी यही चाहती थी उसके पास आकर उसे लेटने की लिखेती है जिस तरह से George Isabella को सहलाता था उसी तरह से wife भी Isabella को सहला कर उसे सुरा देती है Isabella जब उठी तो George की wife वहाँ से चली गई थी यहीं movie end हो जाती है आपको लग सकता है कि बहुत ही abrupt ending है पर ऐसा नहीं है और हम देखें तो Isabella और George की wife यह दोनों closure जाती थी George की wife देखना चाहती थी कि वो कौन थी जिसके बाद George चाय करता था जब उसने Isabella को देखा तो उसे उसका reason पता चल गया जायद George और उसकी wife की relationship जिसे पहले थी वैसी नहीं रही वो अपनी wife को miss करता था Isabella में भी उसे अपनी wife ही दिखी George की तरह Isabella को सहला कर वो अब इस situation से move on कर गए Isabella के ending के बारे में हम बात करें George की मर जाने के बाद वो भी disturb हो चुकी थी उसके बाद उसकी relationship हुई है पर सही से closure नहीं मिला था George की wife से मिलने के बाद उसे भी शायद closure मिल चुका है Isabella के बारे में आपको बहुत सारी चीज़े कलद लग सकती है और वो थी गलत एक fact ये भी है यूँ एक teenager थी इस age में हर कोई अपने आपको ढूणने की कोशिश करता है सबका प्रोसेस अलग है उसका भी इसी तरीके से एक गलत अजीव सा अप्रोच था इसी तरह से movie end होती है और आज का वीडियो हम यही खतम करते है और आप कोई वीडियो चलगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आध रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेन इंट्विशन आइकोन दबारें मत भूले हम भी से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक दे थैंक्यू और आप हमने आपका ख्यार देखिया